वहीं मोहन नगर थाना क्षेत्र के शांतिनगर अंबेडकर आवास में 2500 के लेन देन में हुई मारपीट में दो सगे भाइयों ने एक युवक की हत्या कर दी, जिन्हें पुलिस ने गिरफ्तार कर अपराध पंजीबद्ध कर लिया है। दुर्ग के मोहन नगर स्थित शांतिनगर अंबेडकर आवास में रह रहे मुकेश लंजियर की अपने पड़ोस में रह रहे शिव श्याम कुंवर एवं सतीश श्याम कुंवर से झड़प हो गई। दोनों परिवार के बीच पैसों के लेन देन को लेकर लड़ाई हुई, जिसके चलते दोनों पड़ोसियों के बीच उधारी को लेकर हुई बहस में शिव और सतीश और उनके परिवार वालों द्वारा मुकेश को डंडे से मारा गया, जिसमें मुकेश को सिर एवं पसली में गंभीर चोटें आईं, जिसे अस्पताल ले जाया गया, जहां डॉक्टर ने उसे मृत घोषित किया। वहीं मोहन नगर थाना द्वारा दोनों सगे भाइयों को हिरासत में लेकर अपराध पंजीबद्ध किया गया है। इस संबंध में मोहन नगर थाना प्रभारी ने अपनी प्रतिक्रिया दी।
एक गंभीर अपराध कल मोहन नगर थाना क्षेत्र में घटित हुआ है। ये घटना अंबेडकर कॉलोनी शक्तिनगर के पास की है, जहाँ पर दो सगे भाइयों ने उसी मोहल्ले के एक व्यक्ति जिसका नाम मुकेश लांजेवार के साथ में डंडे और पत्थर और हाथ मुक्का से उसको मारपीट किया, जिसमें वो व्यक्ति गंभीर रूप से घायल हो गया और उसकी रात्रि जब आठ बजे उसको ले जाया गया जिला अस्पताल तो वहाँ पर उसकी उसको डॉक्टरों ने मृत घोषित किया। तो ये इस मामले में जो है वो दोनों आरोपी जिसमें से एक है शिव श्याम कुंवर और उसका बड़ा भाई सतीश श्याम कुंवर, इन दोनों को ही हमने गिरफ्तार कर लिया है और इनको पुलिस रिमांड
इस मामले को लेकर कारण क्या था?
जुडिशियल रिमांड पर भेजा जा ये मामले में ये विवेचना में यह है कि पच्चीस सौ रुपये का लेन देन था ये दोनों के बीच में और उसी लेन देन के चलते ये अपराध घटित हुआ है।
कारण क्या था?
पुरानी कोई रंजिश नहीं थी, बस ये पच्चीस सौ रुपये का लेन देन था और उसी में जो है बात बढ़ गई और उसमें ज़्यादा मारपीट हो गई और ये घटना घटी। नहीं, ये दो लोग ही, दो, दो आरोपी इस घटना में इसमें धारा 302 34 आईपीसी के अंतर्गत अपराध पंजीबद्ध कर विवेचना में लिया।
ग्रैंड एशियन न्यूज के लिए नसीम फारूकी की रिपोर्ट।